सुप्रभात बच्चों, आपका हमारे YouTube channel Academia Ambala में स्वागत है। बच्चों, आज हम खुलते पंख कक्षा तीन पाठ आठ का गुरु मंत्र की कहानी को समझेंगे। बच्चों, मुझे ये बताओ, क्या तुम्हारे घर कोई मेहमान आते हैं? और यदि तुम्हारे घर मेहमान आते हैं तो तुम क्या क्या करते हो? और यदि मेहमान तुम्हारे गुरु हो तो तुम क्या करोगे? बच्चों, गुरुजी हमें जीवन जीने का मंत्र देते हैं, हमारा मार्गदर्शन करते हैं। आज इस गुरु मंत्र की कहानी में हम यही सीखें, जानेंगे कि गुरु गोविंद सिंह जी ने अपने शिष्य को क्या मंत्र दिया है। एक बार गुरु गोविंद सिंह जी पटना जा रहे थे, तभी रास्ते में कुछ समय के लिए वह जमींदार के घर रुके। जमींदार उनका शिष्य था। गुरुजी पहली बार उनके घर आए थे, इसलिए जमींदार की खुशी का ठिकाना ना था। तभी पत्नी और बच्चों के साथ दौड़ दौड़ कर गुरुजी की सेवा सत्कार में जुट गए। जमींदार हाथ जोड़े गुरुजी की आज्ञा में प्रतीक्षा में खड़ा था। गुरुजी ने उसे एक गिलास पानी मंगवाने के लिए कहा। तुरंत जमींदार ने अपने बड़े बेटे से कहा, बेटा जाओ, तुम अपने हाथ से गुरुजी के लिए पानी लेके आओ। गुरुजी की सेवा का अवसर बड़े भाग्य से मिलता है। बेटा दौड़कर गिलास में पानी ले आया। उसने गिलास गुरुजी की ओर बढ़ाया। तभी गुरुजी बोले, बेटा वाह, तुम्हारे हाथ तो बहुत सुंदर हैं। यह बताओ कि इन हाथ से केवल मुझे ही पानी पिला रहे हो या किसी और को भी पानी पिलाते हो? तभी जमींदार बोल उठा, महाराज, जीवन में पहली बार किसी के लिए पानी लाया है। यह किसी के लिए कभी कोई काम नहीं करता है, किसी को पानी भी नहीं पिलाता है। जमींदार की बात सुनकर गुरुजी गंभीर हो गए। भाई, मेरे लिए तो किसी नौकर से भी पानी मिला, मंगवा देते, इसके हाथ से मैं पानी ना पी सकूँगा। सब एक दूसरे का मुँह देखने लगे। जमींदार बड़ी विनम्रता के साथ बोला, महाराज, मेरे बेटे की आपकी सेवा करने का सुअवसर मिला है। आज आप उसके हाथ से पानी पी लीजिए, वह धन्य हो जाएगा। बेटे ने पानी का गिलास गुरुजी की ओर बढ़ाया। गुरुजी ने ग्रहण ही नहीं किया। तभी उन्होंने कहा कि बेटा, तुम्हारे हाथ पवित्र नहीं है, मैं तुम्हारे हाथ से का पानी नहीं पी सकता। लड़का गुरुजी की बात नहीं समझा और उसकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, मैं तो अपना पानी, मैं तो आपके लिए पानी अपना हाथ धो के लेके आया हूँ, मेरे हाथ तो साफ हैं। गुरु गोविंद सिंह जी ने उत्तर दिया, बेटा, हाथ दूसरों की सेवा करने से पवित्र होते हैं, धोने से नहीं। और जब तुम इन हाथों से दूसरों की सेवा करोगे तभी तुम्हारे हाथ पवित्र होंगे। मैं तब तुम्हारे हाथ से जल ग्रहण करूँगा। जमींदार के बेटे की आँखें भर आई और उसे यह गुरु मंत्र मिला कि उसे दूसरों की सेवा करनी चाहिए। उस दिन से उसने जीवन भर दूसरों की सेवा करने का व्रत ले लिया, प्रण ले लिया। ओके बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा दूसरों की सेवा सत्कार करना चाहिए। धन्यवाद बच्चों।